हलो फ्रेंट्स माइन मीज़राकेस न ओटवाजर चलने में आप सभी का स्वागत है दोस्तो ओला एलेक्टरिक स्कूटर के अलावा अगर आपको इस टेम पर कोई अच्छा स्कूटर नहीं नजर आ रहे हैं तो आज की स्वीडियो में आपको एक ऐसे नई स्कूटर के बारे म को मिलेंगे इस स्कूटर का लुक को डिजैन अगर आपको देखेंगे तो यहाँ पर यह स्कूटर काफी ज्यादा फ्यूचरिस्टिक लग रहा है और ओला स्कूटर के मुकाबले में कहीं ज्यादा मैसिव लुक यहाँ पर मिलती है वहीं कंपनी अपने इस स्कूटर के ती एडवांस फीचर मिल जाएंगे जैसे कि इसमें नाविकेशन मिलेगा जियो फेंसिंग सेंटर लोकिंग मॉवाइल किनेक्टिविर्टी सब कुछ आपको इस स्कूटर में देहने को मिल जाएगा इस स्कूटर में भी एक काफी बड़ा इंस्ट्रुमेंट कॉंसोल भी मिलेग जिसमें कि इसकी स्पीड बैटरी स्टेटरस और सभी इंफोमेशन यहां पर देहन को मिल जाएगी हाला कि यह कंपनी इस स्कूटर पर काफी टाइम से काम करी है और इस स्कूटर के जो फीचर निकल कर आते हैं वो काफी ज्यादा स्ट्रोंग है क्योंकि यह स्कूटर ओला इस स्कूटर को कहीं ज्यादा पीछे छोड़ देगा वैसे इस स्कूटर का डिजाइन टोटली एक चाइन से लिया गया है यानि कि इस स्कूटर के डिजाइन के स्पेशल कॉपी राइट को खरीदा हुआ है जैसे कि ओला एलेक्रिक स्कूटर ने नीदरलेंड की कमपनी से अपने स्कूटर का डिजाइन लिया हुआ है बस उसी तरीके से एलेक्रोन ने भी अपने इस स्कूटर का डिजाइन लिया हुआ है बाकि इस स्कूटर को पूरी तरीके से इंडिया में ही डेलप किया हुआ है अब इस स्कूटर के कुछ फिचर के बात कर लेते हैं जिसमें क इस तरीके के जो हमें स्कूटर देहने को मिलते हैं, उनमें रिमेवल बैटरी बहुत ही कम देहने को मिलती है, जैसे कि हमें ओला के केस में मिलता है, यहापर आपको रिमेवल बैटरी नहीं मिलती, बट इस स्कूटर में आपको रिमेवल बैटरी मिलेगी जिसको कि आप अपन किलोमेटर की स्पीर सिर्फ 2.5 सेकेंड में अच्छीव कर लेगा और यह स्कूटर 9.6 किलोवाट पीक पावर मिड ड्राइ मोटर के साथ में आता है वहीं इस स्कूटर के अगर रेंज की बात किजिए भी सामने नहीं आई है वहीं अगर आप ऊजिलेवन मन्त के अंदर या उससे तो आपके पूरी प्रइंस क्लेम किया हुआ ऑपनी बाकि, इस स्कूटर अगर आप देखना चाते हैं या इसकी टेस्ट्राइव लेना चाते हैं तो इस स्कूटर की टेस्ट्राइव स्टार्ट हो चुकी है जो कि दिल्ली में आपको मिलेगी जिसका लिंक मैं आपको निचे डिस्क्रिप्चन में दे दोंगा वहां से जाकर, स्कूटर के बराबर ही होगा और लास्ट एलेक्ट्रों प्रो मैक्स स्कूटर की कीमत 1,80,000 रूपीज होने वाली है जो की काफी ज्यादा कोशली होगा क्योंकि इसमें हमें ABS का सपोर्ट और थोड़े से फीचर अलग देहनों को मिलेंगे तो ओन पेपर तो इस स्कूटर की ड नोटिफिकेशन ओन कर लें ताकि वीडियो अप्लोड होते ही आप लोगों तक पहुंच आए बाकि आपको कोई भी सवाल हो तो प्लीज नीचे कमेंट करके जरूर सी बताना और वीडियो चले के तो यार प्लीज वीडियो को लाइक कर देना मैं मैं मिलता हूँ आप से को आप से नीच वीडियो में तो तक लिए स्टे शेफ और सेफ राइट